आज हम पढ़ रहे हैं NCERT Class 5th की EVS का Chapter 1 Super Senses तो सबसे पहले तो What are Sense Organs and How many Sense Organs do we have? कि सबसे पहले ये बताईए कि Sense Organs होते क्या है Sense Organs वो होते हैं जो हमें हमारी आसपास की दुनिया को जानने में, समझने में मदद करते हैं वही Sense Organs होते हैं और हमारे पास ऐसी कितनी Organs हैं? हमारे पास ऐसी 5 Organs है सबसे पहला है Ears जैसे कि हमारे कान हैं जो हमें किस में हल्प करते हैं? सुनने में हल्प करते हैं सबकी आवाजे सुनने में मदद करते हैं उसके बाद हमारे पास है टंग, जीब, जो हमको अलग अलग तरीके की टेस्टी टेस्टी चीजों को टेस्ट करने में हेल्प करते हैं, उसके बाद हमारे पास है आखे, जो हमें हमारी आसपास की colorful दुनिया को देखने में मदद करती हैं, उसके बाद हमारे पास नाख है, जो हमें अच्छी बूरी हर तरह की कि खुश्बू को सूंगने में मदद करती हैं और उसके बाद हमारे पास है fifth sense organs जो की है skin जो हमें मदद करते हैं किसी चीज को छू के उसे महसूस करने में क्या animals के पास भी sense organs है हाँ जरूर है even they also have sense organs और उनके sense organs super strong होते हैं super strong क्यों क्योंकि अगर आपने कभी observe किया है देखा है कि आप मानलो बाहर बैटके कुछ खाना खा रहे हो playground में और आपके पास कुछ खाना गिर गया हो जमीन पे तो फिर एक दूर से उड़ता हुआ eagle आता है और चू करके खाने को लेके उड़ जाता है तो वो कैसे कर पाता है क्योंकि उसको उतने दूर से वो खाना नजर आया अच्छा खभी क्या ऐसा हुआ है कि कोई डौगी सोया हुआ हो आप उसके पास से एकदम धीरे धीरे जा रहे हो ताकि उसकी नेंद खराब ना हो लेकिन फिर भी उसके कान खड़े हो जाते हैं अच्छा ये तो हुआ ही होगा कि जमीन पे कुछ खाना गिर गया हो कुछ मीठा चीनी या फिर कोई मीठाई गिर गई हो और कुछ समय बाद उसके आसपास अपने चीटियों को इखटा होते हुए दिखा हो ऐसा तो अकसर होता है ऐसा क्यूं होता है क्यूंकि इन सब के पास भी सूपर सेंसेस होते हैं जो अपने आसपास की दुनिया को बहुत ही जल्दी महसूस कर लेते हैं तो हम पढ़ने वाले हैं कि एनिमल्स के पास ऐसी कौन-कौन सी सेंसेस होती हैं एनिमल्स भी देख सकते हैं सुन सकते हैं सूंग सकते हैं टेस्ट कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात एनिमल्स भी हमारी तरह महसूस कर सकते हैं वो अपने आसपास के खाने को भी दूर से पहचान जाते हैं जैसे देखे यह अपने red circle किया हुआ है, some animals can see their prey from far away, कुछ जानवर अपने शिकार को भी दूर से देख के पहचान सकते हैं, some can hear even the faintest sound, कुछ animal हलकी सी आवाज भी बड़ी आसानी से सुन लेते हैं, faintest sound मतलब हलकी सी आवाज, some animals can find their friends by their smell, आप अपने दोस्तों को कैसे पहचानते हो, उनकी शकल से देख कर, लेकिन animals अपने friends को एक दूसरे की smell से पहचानते हैं, एक दूसरे की खुश्बू से पहचानते हैं, तो इसलिए हम कहते हैं कि animals की दुनिया भी amazing senses से भरी हुई है, सबसे पहले चलिए हम देखते हैं कि ant के पास कौन सी super sense होती है, ants have super sense of smell in them, और इसको समझने के लिए हम सबसे पहले एक story पढ़ते हैं, एक चीटी थी जो अपने बिल से निकल कर बाहर जा रही थी, उसने देखा कि दूसरे साइट से एक चीटीयों का जुन्ड जा रहा है, ऐसे ऐसे करके, तो जो हमारी चीटी जा रही थी, उसने फुरुच से यूटन ले लिया और जल्दी से अपने बिल में वपस आने लगी, अब इस बिल के आसपास जो एंट खडी थी, उसने इस आती हुई एंट को तुरंथ ही पहचान लिया और उसे अंदर आने दिया, अभी मुझे ये बताईए, कि इस वाली एंट में और इस वाली ये जो बाहर से घूम कर जो अंदर गई, ये वाली चीटी में फरक क्या है, कि अगर मैं आपको पूछूं, तो क्या आप फरक पहचान पाएंगे, शायद हम नहीं पहचान पाएंगे, क्योंकि हमारे लिए सभी चीटिया एक जैसे लगती है, काली-काली सी या रेड-रेड सी, लेकिन हर आन्ट एक दूसरे को बहुत ही अच्छे से पहचानती है, कैसे उनकी खुश्बू से, एक दूसरे की स्मेल से पहचानती है, वो जो होल से निकल कर जो चीटी जा रही थी, उसको कैसे पता कि ये जो चीटियों का जुन्ड आ रहा है, ये मेरे ग्रूप की नहीं है, ग्रूप का मतलब आपको तो पता ही होगा, आपने देखा है कि चीटिया अकसर एक ग्रूप में पाई जाती है, तो होल से निकल कर जो एंट अकेली जा रही थी, उसको कैसे पता चला, कि सामने से जो जुन्ड आ रहा है, वो किसी और एंट का ग्रूप है, वो इसलिए क्योंकि आइंट और अनिमल्स अल्सो एफ डिफरेंट सेंसेस, वो भी देख सकती है, सुन सकती है, सूख सकती है, और क्योंकि आइंट के पास है सूपर सेंस ओफ स्मेल, तो वो पहचान गई कि दूसरी ग्रूप के जो आइंट से उनकी खुश्बू हमसे बहुत अलग है, इसलिए वो हमारी ग्रूप के नहीं, उनका ग्रूप अलग ही है, वो दूसरी ग्रूप की चीटिया है, इसलिए they understood How did the guard ant recognize this ant? Guard ant को कैसे पता चला कि ये जो चीटी बाहर से अंदर आ रही है, वो हमारी ही ग्रूप की है, हमारी ही फ्रेंड है, किसी और ग्रूप की ant नहीं है Same answer, the guard ant also could recognize this ant because of its smell अच्छा, चलिए अब एक activity कीजिए, drop some sugar, jaggery or anything sweet on the ground How long did it take for the ants to come? उस खाने के आसपास चीटियों को आने में कितना समय लगेगा? Usually, 15-20 मिनिट लगेंगे Did one ant come first? और a group of ants came together क्या एक चीटी पहले आई? या फिर चीटियों का पूरा जुन्ड आया खाने को देखकर Usually, पहले तो एक चीटी आती है, खाने को परकती है, समझती है उसके बाद वापस जाके अपने सभी दोस्तों को लेकर आती है What did the ants do with the food? खाने के साथ क्या करते हैं वो लोग? The ants carried the food to their home Where do they go from there? उसके बाद वो वहाँ से कहा जाती है? वो अपने घर जाती है Do they move in a line? क्या वो रस्ते पे एक line बना के चलती है? Yes, they always move in a line चीटियां भी हमेशा एक line में चलती है They always move in a line अब इस फोटो में देखिए कि चीटियां कहा जा रही है एकदम straight लेकिन चीटियों को कैसे पता चलता है कि किस तरफ जाना है Ants always leave a smell on the ground and other ants follow the smell to find their way एक चीटि जब सीधा straight जाती है तो अपने पीछे एक तरीके के खुश्बू को छोडते हुए जाती है और पीछे जो ant है वो उस खुश्बू को follow करती हुई आगे पैप जाती है तो यही राज है इनके line में चलने का अच्छा आपने कभी क्या देखा है कोई doggy हमेशा यहाँ वहाँ आसपा सूंगता ही रहता है The dog always sniff hair and hair आपको क्यों लगता है साब वो क्यों सूंगता है क्योंकि the dog mark out their own area on the road हर doggy का एक अपना area होता है और आपने देखा होगा कि एक doggy के area में अगर कोई नया doggy आजाए तो वो कैसे भौभो करता है क्योंकि एक doggy को बिल्कुल पसंद नहीं कि उसके area में कोई नया doggy आए तो इसके लिए वो क्या करते है usually वो अपने area में हमेशा इधर उधर कहीं पे भी toilet करके एक smell छोड़ते है और उनकी toilet की smell को दूसरे dogs आराम से पहचान लेते है तो इस photo में ये जो doggy सूंग रहा है वो सूंगने की कोशिश कर रहा है कि यहां पे किसी और doggy ने toilet तो नहीं की अगर किया होगा तो उसका smell ये doggy बहुत आराम से महसूस कर पाएगा और वो इस area से चला जाएगा तो यही है खासियत super sense of smell की in dogs इक ये लियुक यार झाह महऌर कि पहन पालएव नहीं है झालध़ झाल दिघ्ट मालकश प्रणस है